नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं MHT CET exam के रिजल्ट के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे आपको MHT CET का रिजल्ट चेक करना है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाई जाएगी। ऐसे में आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे आपको MHT CET का रिजल्ट चेक करना है। तो आपको बता दें, रिजल्ट चेक करने के लिए आपको गूगल पर आना है और यहाँ पर सर्च करना है Education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है Education India live dot com. Google में सर्च करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहाँ पर सबसे ऊपर वाली वेबसाइट Education India को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे MHT CET Result 2024 PCM and PCB group. आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे MHT CET Result 2024 direct link. आपको इस डायरेक्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। डायरेक्ट लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी को फिल करना है। ध्यान रखिएगा, ईमेल आईडी वही फिल करिएगा जो कि आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त प्रयोग की थी। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने पासवर्ड फिल करने हैं जो कि आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम क्रिएट किए थे। उसके बाद आपको साइन इन पर क्लिक करना है। साइन इन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर जैसे आप थोड़ा सा नीचे की ओर आएंगे तो देख पाएंगे स्कोर कार्ड। आपको इस स्कोर कार्ड के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा MHT CET PCB 2024 और यहाँ पर साइड में ही आपको देखने को मिलेगा MHT CET PCM 2024। यहाँ पर जिस किसी एग्जाम का आपको रिजल्ट देखना है उसके नीचे लिखे हुए गेट स्कोर कार्ड पर क्लिक कर देना है। गेट स्कोर कार्ड पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप एक डाउनलोड का ऑप्शन देख पाएंगे। इस डाउनलोड के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका स्कोर कार्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप ऊपर बेसिक डिटेल देख पाएंगे, उसके ठीक नीचे यहाँ पर आपको सब्जेक्ट वाइज परसेंटाइल देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर जो है आपको टोटल परसेंटाइल देखने को मिल जाएंगे। तो कुछ इस प्रकार से आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। हमने आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बता दी है। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसी वीडियो और ऐसी ही जानकारियां सबसे पहले प्राप्त करने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।